हेलो नमस्ते एवरीवन, welcome to LearnSure. देखो इस, इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा DESCRIPTIVE BATCH के रिगार्डिंग जो मैं अनाउंस करने जा रहा हूं आपका JCA Supreme Court of India का। सबसे पहला एक क्वेश्चन जो माइंड में आप सबके चलना चाहिए और चल भी रहा होगा कि सर हमारा एग्जाम कब हो सकता है। तो मेरे अकॉर्डिंग आप लोगों का एग्जाम या तो अप्रैल में होना चाहिए या फिर मई के अंदर हो सकता है। ये मैं एंटिसिपेट कर रहा हूँ आप लोगों का एग्जाम कब हो सकता है, ठीक है। ये कोई ऑथेंटिक अपडेट नहीं आया मेरे पास, बट मैं एज्यूम कर रहा हूँ, मैं एंटिसिपेट कर रहा हूँ कि आप लोगों का एग्जाम इन दो मंथ के अंदर हो सकता है, ठीक है। तो हमारे पास डेढ़ से दो मंथ का विंडो है जिसमें आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हैं और आप ऑलरेडी पहले भी कर रहे होंगे। अगर आप अगर आप मेरे delhi high court के स्टूडेंट रहे हैं तो आपने ऑलरेडी इसकी प्रिपरेशन करी होगी, क्योंकि मैंने delhi high court में DESCRIPTIVE BATCH बनाया था और बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट रहा था हमारा। चार सौ बच्चों में से तीन सौ सत्तानवे बच्चों ने क्वालिफाई किया था DESCRIPTIVE BATCH मेरे से पढ़े हुए बच्चों का, जो कि हमने delhi high court का बनाया था DESCRIPTIVE BATCH, ठीक है बच्चों। अब SUPREME COURT OF INDIA का DESCRIPTIVE BATCH हम बनाने जा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें मैं आपको बताता हूँ, देखो जो DESCRIPTIVE BATCH होगा हमारा, इस बैच में मैं आपको टेन मॉक टेस्ट इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि जब तक आप खुद नहीं लिखेंगे तब तक आप नहीं सीख पाते डिस्क्रिप्टिव के लिए। डिस्क्रिप्टिव में सिर्फ मैं आपको मॉक टेस्ट दे दूँ और आप उसके आंसर कर लो, जो कि बहुत बड़े चैनल ऐसा कर रहे होंगे, बट ऐसा फ़ायदा नहीं होगा। जब तक आप डिस्क्रिप्टिव जो लिखना, जब तक आप, जैसे आपने कुछ लिखा, एक मान लो कि आपने एसे लिखा, प्रेसे लिखा, कॉम्प्रिहेंशन सॉल्व किया और आपने मेरे को भेजा, फिर मैंने उसको चेक किया, एनालाइज किया, मैंने मेरिट्स और डिमेरिट्स काउंट की उसमें से, फिर मैंने आपके साथ डिस्कस करी, फिर उसके बाद आपको जब एक और दिया आपने तो उसमें जब इंप्रूवमेंट हुई तभी बेनिफिट होता है मॉक टेस्ट और DESCRIPTIVE BATCH का। तो बिल्कुल इसी पैटर्न को फॉलो करेंगे जो कि मैंने आपका delhi high court में फॉलो किया था, वही पैटर्न हम फॉलो करने वाले हैं। क्या होगा पैटर्न, आपको सबसे पहले तो टोटल दस मॉक टेस्ट मिलेंगे, ठीक है, टोटल टेन मॉक टेस्ट मिलेंगे। ये दस मॉक टेस्ट बिल्कुल करंट इश्यूज़ पे होंगे, जो जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपके एसे के, प्रेसी के बन सकते हैं वो सारे कवर किए जाएंगे, ठीक है। सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक मैं आपको अलग से इसके लिए एक वीडियो भी लेके आऊँगा कि क्या क्या टॉपिक्स आपके लिए इंपॉर्टेंट है पेड बैच में, और इसके अलावा जो आपके मॉक टेस्ट कौन कौन से हैं सारे के सारे हम कवर करने वाले हैं, ठीक है बच्चों। बात करते हैं DESCRIPTIVE BATCH में दस तो मॉक टेस्ट मिलेंगे आपको। ये बैच स्टार्ट हो रहा है बारह मार्च को, ठीक है, परसों से स्टार्ट हो जाएगा ये बैच। कहाँ होगा, आप प्ले स्टोर पर जाएं और कोर्टशाला ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। कोर्टशाला ऐप को डाउनलोड करेंगे, उसके अंदर ऑलरेडी मेरा एक english booster course के नाम से बैच चल रहा है पूरा, जिसमें मैंने आपको इंग्लिश ग्रामर, वोकेबलरी, कॉम्प्रिहेंशन, सारे इंग्लिश का पूरा कवरेज कर दिया हमने। इसके अलावा एक पीए और एसपीए का भी बैच मॉक टेस्ट अनाउंस कर दिया गया, लेकिन उसमें अभी बच्चे कम है, because आपको पता है क्योंकि ये अभी पहले इनका टाइपिंग होगी, उसके बाद आपका स्टेनो होगा, उसके बाद जाके थर्ड स्टेज का होना, लेकिन मैंने अभी से अनाउंस कर दिया सो that जो बच्चा तीनों चारों टीयर को एक साथ लेके चल रहा है उसका वो तैयारी कर पाए, ठीक है बच्चों। अच्छा, एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है जब भी आप किसी भी court की तैयारी करते हैं, कुछ बच्चे टीयर वन वन की तैयारी करने में लगे रहेंगे, उनका भी सिलेक्शन नहीं होता फाइनल में। कुछ बच्चे सिर्फ टाइपिंग करते रहते हैं, उनका भी नहीं होता। कुछ बच्चे आ, क्या कहते हैं डिस्क्रिप्टिव के लिए तैयारी कर रहे हैं। हमेशा court का सिलेक्शन जब होता है, जब आप जो आपके जनरली चार टीयर होते हैं, चारों को एक साथ तैयारी करेंगे, तब ही आप लोगों का एग्जाम हो सकता है, वरना नहीं हो सकता। इस चीज़ को ध्यान रखना।
आपको साथ साथ इंग्लिश हमेशा करनी है अगर आप COURT का टारगेट रख रहे हैं, टाइपिंग डेली करनी है, ठीक है बच्चों, और आपको डिस्क्रिप्टिव पे थोड़ा सा काम करना है। ये अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको COURT के एग्जाम में कभी प्रॉब्लम नहीं आती, ठीक है बच्चों। तो बात करते हैं हमारे बैच की। DESCRIPTIVE BATCH है, दस मॉक टेस्ट हम करेंगे इसके अंदर। कैसे करेंगे देखो, दस मॉक टेस्ट में आपका बारह तारीख को स्टार्ट हो रहा है। कोर्टशाला ऐप पर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो मैंने आपको इसका अपडेट दे दिया। आगे बढ़ते हैं, क्या क्या मिलेगा आपको। देखो सबसे पहले तो दस मॉक टेस्ट मिलेंगे, मैंने आपको बता दिया। दो टेस्ट मैं पर्सनल मतलब खुद चेक करूंगा, आप मेरे को भेजेंगे, जैसे आपने एक भेज दिया जो मैं बोलूंगा आपको, आप पहले मुझे अपने राइटिंग स्किल दिखाएंगे कि आप कैसा लिखते हैं, मैं उसको चेक करूंगा। बाकायदा आपका एग्जाम से पहले आप दो टेस्ट दे चुके होंगे जिसकी आपकी मार्किंग भी हो चुकी होगी और आपको मेरिट्स डिमेरिट्स और आपकी कमियां सब पता लग चुकी होगी। तो आपके दो मॉक टेस्ट तो मैं आपके खुद चेक करने वाला हूँ दस में से, ठीक है। जो आठ बच गए उसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, उसमें से जो आपकी पांच टेस्ट होंगे वो वीडियो एनालिसिस से सॉल्व किए जाएंगे। मतलब वीडियो के थ्रू मैं आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे कैसे लिख सकते थे, क्या क्या चीज़ें हो सकती थी। मैं बाकायदा एक पूरा पेपर मतलब पूरे पांच पेपर सॉल्व करूंगा आपके सामने, ठीक है बच्चों। तो पांच ये सोल्यूशन देंगे आपको, और आपके जो दो हो गए ये मैं आपको चेक करूंगा, तो बच के तीन, ये जो तीन होंगे ये आपको पीडीएफ में आंसर मिल जाएंगे, ठीक है। पूरा पूरा पीडीएफ फॉर्मेट में आंसर मिल जाएगा। तो मैंने आपको बता दिया क्या क्या चीज़ें मिलने वाली, ठीक है। इसके अलावा फीस रखी है फोर डबल नाइन, वैलिडिटी होगी इस कोर्स की और इस बैच की और इस मॉक टेस्ट सीरीज की वो होगी फोर्टी डेज, ठीक है बच्चों। पांच वीडियो लेक्चर मैं दूंगा स्पेशली, जिसमें मैं आपको बताऊंगा how can we write précis so effectively कि आपका ज़्यादा स्कोर आए। दूसरा how can we write essay जिससे आपका ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर आए। तो ये पांच वीडियो इस पर होगी। अच्छा, ट्वेंटी फाइव वीडियोज़ मैं सेपरेटली आपको प्रोवाइड करूंगा जिससे आपके दस मार्क्स डेफिनेटली बन जाएंगे। अब आप कहेंगे सर ये पच्चीस वीडियो कैसी, इसके बारे में बताते हैं। इस चीज़ को समझने के लिए पहले आपको देखना पड़ेगा कि एग्जाम एक्चुअली में आता कैसे SUPREME COURT OF INDIA का, क्योंकि कुछ बच्चों को आइडिया ही नहीं होगा कि एग्जाम होने कैसे वाला है, क्या क्या चीज़ें होने वाली है, तो उसके बारे में आपको डिस्कस कर देता हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं एग्जाम में क्या बताया गया। DESCRIPTIVE BATCH जो आप लोगों का होगा वो टोटली इसी पे बेस्ड होगा। देखो आपका पहला हो चुका है, अब आप लोगों का जो थर्ड स्टेज है ये भी हो चुका है, टाइपिंग सॉरी कंप्यूटर हो चुका है, टाइपिंग हो चुका है और फर्स्ट अटैम्प्ट हो चुका है। अब आपका होने वाला है डिस्क्रिप्टिव। जो डिस्क्रिप्टिव है जो कि आपकी ये वाली स्टेज है, इसमें क्या करने वाले हम लोग, डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होने वाले जिसमें हम लोग कॉम्प्रीहेंशन सॉल्व करेंगे, ठीक है, प्रेसी करेंगे और आपकी एसे राइटिंग। मतलब मोटा मोटा देखा जाए तो तीन चीज़ें करनी है आपको। सबसे पहले करनी है कॉम्प्रीहेंशन, ठीक है बच्चों, कॉम्प्रीहेंशन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। दूसरी चीज़ है आप लोगों के लिए प्रेसी राइटिंग, प्रेसी राइटिंग जो है आपकी, और तीसरी है एसे राइटिंग, ठीक है बच्चों। अब यहाँ इन्होंने लिख तो दिया टू आवर्स में होगा, चलो हमें टाइम पता चल गया टू आवर्स में। क्या आपको ये पता है कि कितने का कॉम्प्रिहेंशन है, कितने का प्रेसी है, कितने का एसे है, या कॉम्प्रिहेंशन में कितने क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे, कॉम्प्रिहेंशन को डिवाइड कैसे करेंगे लोग, नहीं पता, आज पता लग जाएगा इस वीडियो से, ठीक है। बाकी जब आप बैच ज्वाइन करेंगे तो वहाँ तो पूरा का पूरा पेपर मैं सॉल्व कर रहा हूँ आपके साथ, जो हमारा पिछले साल या पिछले टाइम पेपर हुआ था उसको, ठीक है बच्चों।
हाँ ये एक मेथड है। देखो सबसे पहले बात करते हैं, जो आपका कॉम्प्रिहेंशन आएगा वो थर्टी मार्क्स का आएगा, प्रेसी आपकी थर्टी मार्क्स की और एसे आपका फोर्टी मार्क्स का है, तो हो गया आपका हंड्रेड मार्क्स का। तो जिन बच्चों को ये नहीं पता कि पेपर कितने मार्क्स का हो, तो बच्चों आप लोगों का डिस्क्रिप्टिव एग्जाम होगा हंड्रेड मार्क्स का, ठीक है, जिसमें कॉम्प्रिहेंशन आपका थर्टी मार्क्स का है, प्रेसी आपकी थर्टी मार्क्स की है और आपका एसे राइटिंग है फोर्टी मार्क्स की, ठीक है। अगर आप मुझसे पूछेंगे कि सबसे ज़्यादा स्कोर हम कहाँ कर सकते हैं, तो ईजिली आप लोग यहाँ पर थर्टी में से थर्टी स्कोर कर सकते हो, ठीक है। कॉम्प्रिहेंशन में कैसे कर सकते हो मैं आपको भी बताऊंगा, ठीक है। अच्छा, अब जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको पता नहीं है और जिसके बारे में अब आपको पता लगने वाला है वो है ये क्वेश्चन हमारे तीन होने वाले हैं। ये क्वेश्चन वन हो गया, ये क्वेश्चन टू हो गया, ये क्वेश्चन थर्ड हो गया। क्वेश्चन सेकंड में तो आपको पता है हमारी प्रेसी आने वाली है, आपको पता लग गया है प्रेसी। क्वेश्चन थर्ड में हमारा क्या आने वाला है, एसे राइटिंग। ये दो चीज़ें चलो क्लियर हो गई आपकी, फोर्टी का एसे है और थर्टी का प्रेसी है, तो सेवेंटी नंबर यहाँ हो गए, ठीक है। अब आपको सर ये थर्टी नंबर कैसे डिवाइड कर दिए गए, देखो आपका जो कॉम्प्रिहेंशन आएगा वो ऐसे डिवाइड किया जाएगा जैसे मैंने आपके सामने लिखा हुआ है। पहला एक क्वेश्चन ये बनाया जाएगा ऐसे, एक सेकंड क्वेश्चन ऐसे बनाया जाएगा, थर्ड क्वेश्चन ऐसे बनाया जाएगा, फोर्थ ऐसे बनाया जाएगा, फाइव ऐसे बनाया जाएगा, सिक्स ऐसे छः क्वेश्चन बनाए जाएंगे आपके, और पाँच नंबर का एक होगा तो तीस नंबर का ऐसे आपका कॉम्प्रिहेंशन बनेगा। तो अब आप कहेंगे सर क्या ये कॉम्प्रिहेंशन जैसे आप एक क्वेश्चन दे दिया उसका आंसर लिख दिया, क्या उससे मार्क्स मिलेंगे? तो इसका मैं जवाब देता हूँ कैसे क्वेश्चन आएंगे। ये मैं पूरा एक पैटर्न, पूरा पेपर आपको एग्जाम मतलब मॉक टेस्ट जब स्टार्ट होगा पहली क्लास में मैं यही यही बताऊंगा कि क्या पिछले साल क्वेश्चन आया था। तो इसको मैं थोड़ा समझा देता हूँ क्या चीज़ है। देखो क्या होगा, जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, जो LearnSure से जुड़े, देखो अगर आप मेरा यूट्यूब चैनल भी फॉलो करते हैं तो भी आपको ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिल जानी है, जैसे मिल गई यहाँ पे। अब मैं बताता हूँ, देखो जो आपका प्रेसी होगा ना, सॉरी जो आपका कॉम्प्रिहेंशन होगा उसमें चार क्वेश्चन तो बिल्कुल कॉम्प्रिहेंशन पे होंगे। क्या मतलब हुआ इसका, जैसे मान लो एक कॉम्प्रिहेंशन दे रखा आपको, ठीक है, आपसे एक पॉइंट बना दे कि मान लो कोई इसके अंदर किसी के बारे में बताएगा what does John think about the economic problem, मान लो एक ऐसा मैंने क्वेश्चन बना दिया, ठीक है, क्या सोचता है। अब इसके अंदर वो मेंशन आप लिखोगे, आपके ऊपर कितनी भी लाइन में लिखोगे आपने लिखा, ठीक है। फिर दूसरा क्वेश्चन एक और पूछा उन्होंने, फिर आपने मेंशन कर दिया। तो ऐसे तो आपके चार क्वेश्चन होने वाले हैं जिसमें आप, ठीक है, बीस नंबर आपके इस पे बन जाएंगे कि आपने जो ऐसे पढ़ा, जो सॉरी जो कॉम्प्रिहेंशन दे रखा है पैसेज आपने पढ़ा, उसके अकॉर्डिंग आपने आंसर कर दिए। ये जो लास्ट के दो क्वेश्चन है इसके अंदर वो डायरेक्टली आपसे पांच तो पूछेंगे सिनोनिम्स, इस चीज़ को ध्यान रखना, और पांच पूछेंगे एंटोनिम्स। तो मतलब इस डिस्क्रिप्टिव के एग्जाम में भी दस क्वेश्चन आपके बन जाएंगे सीधा के सीधा किससे, वोकैबुलरी से, डायरेक्ट वोकैबुलरी से बनने वाले हैं। तो इसी के लिए वोकैबुलरी की जो मैंने आपको बताया था कि पच्चीस वीडियो, तो मैं पच्चीस वीडियो में मैं आपको ए से जेड तक सारी वोकैबुलरी करा दूंगा सिनोनिम्स और एंटोनिम्स में। वन वर्ड ईडियम्स नहीं आ रहे, ठीक है ना ही एक, एक स्पेलिंग सेशन और थोड़ा हम देख सकते हैं, स्पेलिंग की भी मैं शीट शेयर कर दूंगा। इसके अलावा आपको वन वर्ड ईडियम्स, फ्रेजल वर्ब्स, ये सब नहीं करना, सिर्फ आपको सिनोनिम्स और एंटोनिम्स करने हैं। प्रीवियस ईयर के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ आपको, अगर मैं प्रीवियस, क्योंकि मैं प्रीवियस ईयर के पैटर्न को फॉलो करता हूँ हमेशा, तो उस पैटर्न को फॉलो करेंगे तो उसमें ए से जेड तक आपके सिनोनिम्स एंटोनिम्स आएंगे। अगर आते हैं तो वेल एंड गुड है, क्योंकि हमने ऑलरेडी ए से जेड तक सारे करने की कोशिश करें। अगर नहीं आते तो डेफिनेटली आपको वो आगे हेल्प करने वाले हैं, हेल्प तो होनी होनी है आपकी, लेकिन हम जो पैटर्न लास्ट टाइम था उसी को फॉलो करने वाले हैं, ठीक है बच्चों। तो 25 वीडियोज़ आपकी होगी इस टॉपिक के ऊपर, जिसमें हम ये लिखने वाले हैं कि कैसे आपको मतलब ए से जेड तक वोकेबलरी होगी। इसके अलावा ये जो है कॉम्प्रीहेंशन के हम 10 कॉम्प्रीहेंशन के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, 10 हम सॉल्व करेंगे प्रेसी के और 10 हम सॉल्व करेंगे एसए के, ठीक है, जिसमें से 2 मैं खुद से आपके चेक करूंगा पर्सनली, 5 आप वीडियो से देखने वाले हैं और 3 आपको पीडीएफ आंसर में मिलने वाले हैं। तो ये पूरा पैटर्न रहने वाला है हमारा। हमारी फीस है आपने देख लिया और 499 फीस है। एक चीज़ और आपको बतानी है इसमें इंपॉर्टेंट, हाँ ये हमारे देखो इंस्ट्रक्शन क्या रहेंगे आपके, देखो टोटल आपको 24 पेजेस की आपको बुकलेट मिलेगी, मतलब एक पेजेस मिलेंगे जिसमें आप लिख सकते हो। तो आपको 24 पेजेस के होंगे, तो 24 पेजेस के होंगे तो पेज आपके पास इनफ होंगे, आप एसे लेटर सबको अपने लिमिट के अकॉर्डिंग लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आ, हाँ एक चीज़ मैं आपको हमेशा बताना चाहूँगा, देखो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना, जब आप पेपर देने जाएंगे तो आपको रोल नंबर, नेम लिखा है, candidate shall neither write his, आपको अपना नाम, रोल नंबर, नाम और सिग्नेचर कहीं नहीं लिखना है जहाँ बोला गया उसके अलावा। जैसे मान लो आपकी ये शीट यहाँ स्टार्ट करी आपने, यहाँ बोला गया अपना रोल नंबर, नाम और ये बताओ, ठीक है, आपने यहाँ लिख दिया, लेकिन इसके अंदर अगर आपने कहीं पर भी कोई जिक्र कर दिया, कोई मेंशन कर दिया, इससे क्या होता है, वो ये इंडिकेशन जाता है, क्योंकि ये फर्स्ट जो फर्स्ट पेपर होता है ना, ये हट जाता है, चेक करने वाले के पास ये फर्स्ट शीट नहीं जाती है, फर्स्ट शीट हट जाती है, वो सिर्फ चेक करके देता है, उसको ये नहीं पता वो किसकी चेक कर रहा है फाइल। इसीलिए अगर आपने इसके अंदर कोई इंडिकेशन छोड़ दिया कि ये आपका है, जैसे मान लो किसी का नाम है, उसने कोई हिंट बना दिया या जो भी बना दिया, तो अगर वो हिंट या कोई इंडिकेशन उनको लगता है कि आपने कोई इंडिकेशन छोड़ा उसके अंदर, तो आपको क्या किया जाएगा, आपका मार्क्स कट सकते हैं और आपको ज़ीरो मार्क्स भी दिए जा सकते हैं। तो इस चीज़ को ध्यान रखना, आपको कोई भी इंडिकेशन नहीं देनी अपनी जहाँ पर बताया गया उसके अलावा, ठीक है। और दोनों पेज जो होंगे, पेज के दोनों साइड लिखना होगा आपको, ठीक है। आपको ब्लू और ब्लैक क्या करना पड़ेगा, आपको बॉल पेन यूज़ करना है तो सबको पता होता है। क्वेश्चन नंबर हो गया, ये सब आप क्वेश्चन नंबर लिखेंगे फिर मेंशन करेंगे, ये हो गया हमारा, ठीक है बच्चों। और आपको इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट्स वगैरह नहीं लेके जाने। तो टोटल इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है जो आपको डिस्क्रिप्टिव के लिए चाहिए। बैच की अनाउंसमेंट मैंने आपको बता दिया है, 12 तारीख से बैच लाइव हो जाएगा, लाइव नहीं होगा। अच्छा एक और चीज़, जो आपका जो वीडियो होंगी, जो लेक्चर होंगे, वो रिकॉर्डेड फॉर्म में होंगे बच्चों, किसमें होंगे, रिकॉर्डेड फॉर्म में, ठीक है बच्चों। तो आप क्या कर सकते हो, आ, पहले तो प्ले स्टोर से इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। 12 तारीख को मेरा जो कोर्स है वो दिख जाएगा आपको, वहाँ से पेमेंट करेंगे और वहाँ से आप लोग एक्सेस कर पाएंगे। हम 12 को इंट्रोडक्शन वीडियो रखेंगे, उसके बाद 13 तारीख को हमारा पहला आपका मॉक टेस्ट आने वाला है, ठीक है। उसके बाद जो बच्चे उसको अटैम्प्ट करेंगे फिर मैं उनको चेक करूंगा, एक प्री प्रोसेस से लेके वो मैं आपको बता दूंगा कैसे करना है, ठीक है बच्चों। तो ये था मेरा video Supreme Court of India के लिए। Thank you so much.